Welcome to Dream KBC GK. दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है आपका Dream KBC GK YouTube channel पे। दोस्तों दोस्तों आप सब लोग कैसे हो? उम्मीद है आप सब लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर झारखंड राज्य से संबंधित जनरल नॉलेज के सामान्य ज्ञान के पूरे 50 क्वेश्चन इस वीडियो में लेकर आए हूँ। हमारा यह वीडियो आपको अच्छा लगता है, नॉलेजेबल लगता है, आपकी स्टडी में हेल्पफुल लगता है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और अभी तक आपने हमारा यह channel Dream KBC GK YouTube channel subscribe नहीं किया है, आप हमारी चैनल पर नए हो तो दोस्तों आपको नम्र विनती रहेगी, आप नीचे रहे सब्सक्राइब बटन को दबा दीजिए और बाजू में रहे बेल आइकन को ऑन कर दीजिए ताकि आपको हमारे आने वाले ऐसे ही फुल्ली नॉलेजेबल वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। तो वीडियो अंत तक देखिए, अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करना। क्वेश्चन नंबर वन, झारखंड का पहला मुख्यमंत्री कौन था? झारखंड के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? अगर आपको पता हो तो इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो और अपना नॉलेज भी चेक कर सकते हो। इस क्वेश्चन का सही उत्तर है बाबूलाल मरांडी। तो बाबूलाल मरांडी झारखंड के प्रथम मुख्यमंत्री थे। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर टू, झारखंड राज्य का आकार किसके समान है? झारखंड राज्य का आकार किसके समान है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका आंसर आपको पता होना चाहिए। अगर आपको पता हो तो जल्दी से इसका आंसर कमेंट कर दीजिए। इस क्वेश्चन का सही उत्तर चतुर्भुज आकार है। झारखंड राज्य का आकार चतुर्भुज है। क्वेश्चन नंबर थ्री, झारखंड राज्य का राजकीय पशु कौन सा है? झारखंड राज्य का राजकीय पशु कौन सा है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका आंसर आपको पता होना चाहिए। इस क्वेश्चन का सही उत्तर है हाथी। तो भारतीय हाथी झारखंड राज्य का राजकीय पशु है। Question number four, important question है ये, झारखंड किस राज्य से कटकर बना है? तो किस राज्य से अलग होकर राज झारखंड राज्य, नए झारखंड राज्य की रचना की गई थी? तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर है बिहार। तो बिहार राज्य से कटकर झारखंड राज्य बना है। Question number five, very very important question है, इसका आंसर आपको पता होना चाहिए। झारखंड का शिमला किसे कहा जाता है? तो झारखंड का शिमला किसे कहा जाता है? इस क्वेश्चन का सही उत्तर है रांची। तो रांची को झारखंड का शिमला कहा जाता है। Next question, question number six, Ganga नदी झारखंड के किस जिले में बहती है? गंगा नदी झारखंड के किस जिले में बहती है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका आंसर आपको पता होना चाहिए।
तो इसका सही उत्तर है साहिबगंज। तो झारखंड के साहिबगंज जिले से गंगा नदी बहती है। झारखंड के एकमात्र जिला साहिबगंज में गंगा नदी बहती है। क्वेश्चन नंबर सेवन, झारखंड राज्य में किस स्थान पर सूर्य मंदिर स्थित है? झारखंड राज्य में किस स्थान पर सूर्य मंदिर स्थित है? तो इसका सही उत्तर है बुंडू। तो बुंडू में स्थित है झारखंड राज्य में एकमात्र सूर्य मंदिर। क्वेश्चन नंबर एट, झारखंड के प्रथम राज्यपाल कौन थे? झारखंड के प्रथम राज्यपाल कौन थे? अगर आपको पता हो तो इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो और अपना नॉलेज भी चेक कर सकते हो। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर है प्रभात कुमार। तो प्रभात कुमार झारखंड के प्रथम राज्यपाल थे। क्वेश्चन नंबर नाइन, झारखंड की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? झारखंड की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर है दामोदर नदी। तो दामोदर नदी झारखंड की सबसे बड़ी नदी है। क्वेश्चन नंबर टेन, झारखंड का राज्य पक्षी क्या है? झारखंड का राज्य पक्षी कौन सा है? तो इसका सही उत्तर है कोयल। तो कोयल है झारखंड का राज्य पक्षी। क्वेश्चन नंबर इलेवन, झारखंड की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? झारखंड की सबसे ऊंची पर्वत चोटी कौन सी है? इस क्वेश्चन का सही उत्तर है पारसनाथ हिल्स। तो पारसनाथ हिल्स झारखंड की सबसे ऊंची पर्वत चोटी है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। Question number twelve, very very important question है, झारखंड की प्रथम कैबिनेट महिला मंत्री कौन थी? झारखंड की प्रथम कैबिनेट महिला मंत्री कौन थी? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका आंसर आपको पता हो तो इस जल्दी से इसका आंसर कमेंट कीजिए। तो इसका सही उत्तर है जोबा मांझी। तो जोबा मांझी झारखंड की प्रथम कैबिनेट महिला मंत्री थी। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। Question number thirteen, very very important question है, इसका आंसर आपको पता होना चाहिए। झारखंड की सबसे प्रसिद्ध धर धार्मिक स्थल क्या है? झारखंड का सबसे प्रसिद्ध धार्मिक स्थल कौन सा है? तो इसका उत्तर है वैद्यनाथ धाम, जिसे देव देवघर में है। वैद्य वैद्यनाथ धाम जो झारखंड का सबसे प्रसिद्ध धार्मिक स्थल है। Question number fourteen, very very important question है, इसका आंसर आपको पता होना चाहिए। झारखंड की पारंपरिक खेल क्या है? झारखंड का पारंपरिक खेल क्या है? अगर आपको पता हो तो जल्दी से इसका आंसर कमेंट कर दीजिए। तो इसका सही उत्तर है सेकोर। तो सेकोर है झारखंड का पारंपरिक खेल। अगला क्वेश्चन, झारखंड का प्रमुख पर्व कौन सा है? Question number fifteen, very very important question है, झारखंड का प्रमुख पर्व कौन सा है? अगर आपको पता हो तो जल्दी से इसका आंसर कमेंट कर दीजिए। इसका सही उत्तर है सरहुल। तो सरहुल है झारखंड का प्रमुख पर्व। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। Question number sixteen, very very important question है, हुंडरू जलप्रपात किस नदी द्वारा निर्मित है? झारखंड में हुंडरू जलप्रपात किस नदी पर निर्मित है?
तो इसका सही उत्तर सुवर्ण सुवर्ण रेखा नदी पर निर्मित है हुंडरू जलप्रपात। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, झारखंड का कौन सा राष्ट्रीय उद्यान बंगाल बाघों की आबादी के लिए जाना जाता है? तो इसका सही उत्तर है बेतला राष्ट्रीय उद्यान बंगाल बाघों की आबादी के लिए जाना जाता है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एटीन, झारखंड में कुल जिलों की संख्या कितनी है? तो इसका सही उत्तर है चौबीस है झारखंड में कुछ कुल जिलों की संख्या। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, झारखंड का कौन सा शहर अपने प्रमुख इस्पात उत्पादन के कारण स्टील सिटी के रूप में जाना जाता है? तो इसका उत्तर है जमशेदपुर स्टील सिटी के रूप में जाना जाता है। इसको इसको टाटा नगर भी कहते हैं। Question number twenty, very very important question है, झारखंड की सीमा दक्षिण में किस भारतीय राज्य से लगती है? तो इसका सही उत्तर पश्चिम बंगाल राज्य से लगती है झारखंड की सीमा दक्षिण में। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, कौन सा आदिवासी समुदाय झारखंड में सबसे बड़े स्वदेशी समूहों में से एक है? कौन सा आदिवासी समुदाय झारखंड में सबसे बड़े स्वदेशी समूहों में से एक है? तो इसका सही उत्तर है मुंडा। अगला question, question number twenty two, Jharkhand का कौन सा शहर अपनी कोयला खदा खदानों के लिए प्रसिद्ध है और इसे अक्सर भारत की कोयला राजधानी कहा जाता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अगर आपको पता हो तो जल्दी से इसका आंसर कमेंट कीजिए। तो इसका सही उत्तर है Dhanbad. Next question, question number twenty three, very very important question है, इसका आंसर आपको पता होना चाहिए। पारसनाथ पहाड़ी झारखंड का सबसे ऊंचा पर्वत किस समुदाय के लिए धार्मिक महत्व रखता है? झारखंड का सबसे ऊंचा पर्वत कौन सा है? तो पारसनाथ है। तो इसका होता है जैन, जैन समुदाय के लिए धार्मिक महत्व रखता है पारसनाथ पहाड़ी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, कौन सी नदी झारखंड की जीवन रेखा या लाइफ लाइन के रूप में भी जानी जाती है? अगर आपको पता हो तो जल्दी से इसका आंसर कमेंट कीजिए। तो इसका सही उत्तर है दामोदर नदी झारखंड की जीवन रेखा के रूप में भी जानी जाती है। Next question, question number twenty five, किस प्रसिद्ध नेता और आदिवासी स्वतंत्रता सेनानी का जन्म झारखंड के उलीहातू गांव में हुआ था? अगर आपको पता हो तो जल्दी से इसका आंसर कमेंट कीजिए। तो इसका उत्तर है भगवान बिरसा। तो बिरसा मुंडा का जन्म एक प्रसिद्ध नेता थे और एक आदिवासी स्वतंत्रता सेनानी का जन्म झारखंड के उलीहातू गांव में हुआ था। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, रांची में शहीद स्मारक किसकी स्मृति को समर्पित है? रांची में शहीद स्मारक किसकी स्मृति को समर्पित है? तो इसका सही उत्तर बिरसा भगवान। तो बिरसा मुंडा को समर्पित है रांची में शहीद स्मारक। Question number twenty seven, Jharkhand का कौन सा जिला कोयला और इस्पात के उत्पादन के लिए जाना जाता है? झारखंड का कौन सा जिला कोयला और इस्पात के उत्पादन के लिए जाना जाता है?
तो इसका सही उत्तर है बोकारो। अगला question, question number twenty eight, Tata football academy जिसने कई फुटबॉल प्रतिभाओं को जन्म दिया है, झारखंड के किस शहर में स्थित है? तो इसका सही उत्तर है जमशेदपुर में स्थित है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, कौन सा त्योहार झारखंड में कृषि मौसम की शुरुआत का प्रतीक है और पारंपरिक नृत्य संगीत के साथ मनाया जाता है? तो इसका सही उत्तर है Sarhul. Question number thirty, Jharkhand का कौन सा शहर झरनों का शहर के रूप में जाना जाता है? तो इसका सही उत्तर रांची शहर झरनों का शहर के रूप में जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, देवी छिन्नमस्ता, देवी छिन्नमस्तिका को समर्पित रजरप्पा मंदिर किस नदी के तट पर स्थित है? तो छिन्नमस्तिका मस्तिक मंदिर कहाँ है? तो रजरप्पा में। तो किस नदी के तट पर स्थित है? तो इसका उत्तर है दामोदर नदी के तट पर स्थित है छिन्नमस्तिका मंदिर। Next question, question number thirty two, प्रसिद्ध नेतरहाट हिल स्टेशन झारखंड के किस जिले में स्थित है? प्रसिद्ध नेतरहाट हिल स्टेशन झारखंड के किस जिले में स्थित है? तो इसका सही उत्तर है लातेहार जिले में स्थित है प्रसिद्ध नेतरहाट हिल स्टेशन। भारत झारखंड का सबसे ठंडा स्तर है, स्थल है नेतरहाट। दोस्तों अभी तक आपने हमारा यह वीडियो लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए और आपके फेसबुक या व्हाट्सएप के स्टडी ग्रुप में इसे शेयर कीजिए ताकि कोई ज़रूरतमंद स्टूडेंट को ये वीडियो हेल्पफुल होगा। और अभी तक आपने हमारा यह channel Dream KBC GK YouTube channel subscribe नहीं किया है, आप हमारे चैनल पर नए हो तो दोस्तों आपको नंबर विनती रहेगी, आप नीचे रहे सब्सक्राइब बटन को दबा दीजिए और बाजू में रहे बेल आइकन को ऑन कर दीजिए ताकि आपको हमारे आने वाले ऐसे ही फुल्ली नॉलेजेबल वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। दोस्तों हमारे Dream KBC GK YouTube channel का फेसबुक पेज भी आप हमारा फेसबुक पेज लाइक कर सकते हो, Twitter पे भी फॉलो कर सकते हो, इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो, हमारा टेलीग्राम चैनल भी चैनल भी ज्वाइन कर सकते हो। उसकी लिंक मैंने यहाँ एक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे सकती है, दे दी है, तो वहाँ पर जाके आप हमें फॉलो कर सकते हो। तो वीडियो अच्छा लाइक कीजिए और हमें सपोर्ट कीजिए। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, कौन सी नदी झारखंड की दक्षिणी सीमा पर बहती है जो झारखंड और छत्तीसगढ़ के बीच प्राकृतिक सीमा बनाती है? अगर आपको पता हो तो जल्दी से इसका आंसर कमेंट कीजिए। तो इसका सही उत्तर है सोन नदी। Next question, question number thirty, Bharat की लौह अयस्क राजधानी के रूप में जाना जाता है। तो भारत की लौह अयस्क राजधानी के रूप में किसे जाना, किसे जाना जाता है?
तो इसका उत्तर है पश्चिमी सिंहभूम। तो भारत झारखंड का पश्चिमी सिंहभूम भारत की लौह अयस्क राजधानी के रूप में जाना जाता है। अगला question, question number thirty five, Akbar महान का मकबरा झारखंड के किस शहर में स्थित है? तो इसका सही उत्तर राजमहल में स्थित है अकबर महान का मकबरा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अपने ऐतिहासिक महत्व के लिए प्रसिद्ध काला पहाड़ पहाड़ी झारखंड के किस जिले में स्थित है? तो इसका सही उत्तर है गिरिडीह जिले में स्थित है। Question number thirty seven, Jharkhand के किस जिले में सबसे कम जनसंख्या है? तो इसका सही उत्तर है लोहरदगा जिले में सबसे कम जनसंख्या है। नेक्स्ट, झारखंड में कुल कितने प्रखंड है? तो इसका सही उत्तर दो सौ उनसठ प्रखंड है झारखंड में कुल। अगला क्वेश्चन, झारखंड राज्य में कुल कितने अनुमंडल है? तो इसका उत्तर है पैंतीस अनुमंडल है झारखंड राज्य में कुल। क्वेश्चन नंबर फोर्टी, झारखंड का राजकीय पुष्प कौन सा है? तो इसका सही उत्तर है पलाश है झारखंड का राजकीय पुष्प। अगला क्वेश्चन, झारखंड से होकर कितने राष्ट्रीय राजमार्ग गुजरते हैं? तो इसका सही उत्तर है तेरह, तेरह राष्ट्रीय राजमार्ग गुजरते हैं झारखंड से होकर। अगला question, question number fourteen, Jharkhand का सबसे ऊंचा जलप्रपात है तो कौन सा है? तो इसका उत्तर बूढ़ा बाग। तो बूढ़ा बाग जलप्रपात झारखंड का सबसे ऊंचा जलप्रपात है। Next question, question number forty three, very very important question है, इसका आंसर आपको पता होना चाहिए। झारखंड में पहाड़ों की रानी के नाम से प्रसिद्ध है, तो क्या प्रसिद्ध है? तो इसका सही उत्तर है नेतरहाट झारखंड में पहाड़ों की रानी के नाम से प्रसिद्ध है। Question number forty four, Jharkhand की औद्योगिक राजधानी है, तो कौन सी है झारखंड की औद्योगिक राजधानी? तो इसका सही उत्तर है जमशेदपुर है झारखंड की औद्योगिक राजधानी। Question number forty five, Jharkhand में पहला तांबा प्रगलन केंद्र कहाँ पर है? तो इसका सही उत्तर जमशेदपुर में है झारखंड में पहला तांबा प्रगलन केंद्र। Next question, question number forty six, Jharkhand राज्य में झूमर गीत किस अवसर पर गाया जाता है? तो इसका सही उत्तर है पर्व त्योहार के अवसर पर गाया जाता है झारखंड में झूमर गीत। यहाँ पे घाटशिला आएगा, झारखंड में पहला तांबा प्रगलन केंद्र घाट घाटशिला में है। क्षमा चाहते हैं। तो झारखंड का पहला तांबा प्रगलन केंद्र घाटशिला में। Question number forty eight, Tana Bhagat आंदोलन की शुरुआत किसने की थी? तो इसका सही उत्तर है जतरा उरांव। तो जतरा उरांव ने की थी टाना भगत आंदोलन की शुरुआत। अगला question, question number forty nine, Padmashri सम्मान से सम्मानित झारखंड के प्रथम आदिवासी का क्या नाम है?
तो इसका होता है जूही लाकड़ा। तो जूही लाकड़ा पद्मश्री से सम्मानित झारखंड के प्रथम आदिवासी है। Next question, question number fifty, Jharkhand में निजी क्षेत्र में पहला लौह इस्पात उद्योग कहाँ स्थापित है? झारखंड में निजी क्षेत्र में पहला लौह इस्पात उद्योग कहाँ स्थापित है? तो इसका सही उत्तर जमशेदपुर में स्थापित है निजी क्षेत्र में पहला लौह इस्पात उद्योग। दोस्तों यहाँ पे यह वीडियो समाप्त होता है। अगर वीडियो में कुछ त्रुटि रह गई हो तो कुछ हमसे गलती हो गई तो इसके लिए हम क्षमा चाहते हैं। आप पूरा वीडियो के देखने के बाद एक बार कमेंट बॉक्स में या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ज़रूर देख लीजिए, ताकि कोई आपके एग्ज़ाम के लिए आपका कोई मिस कोई मिसअंडरस्टैंडिंग ना हो जाए। तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और इसे आपके फेसबुक या व्हाट्सएप के स्टडी ग्रुप में इसे शेयर कीजिए, ताकि कोई ज़रूरतमंद स्टूडेंट को ये वीडियो हेल्पफुल हो। और अभी तक आपने हमारा यह channel Dream KBC GK YouTube channel subscribe नहीं किया है, आप हमारे चैनल पर नए हो तो दोस्तों आपको नंबर विनती रहेगी, आप नीचे रहे सब्सक्राइब बटन को दबा दीजिए और बाजू में रहे बेल आइकन को ऑन कर दीजिए, ताकि आपको हमारे आने वाले ऐसे ही फुल्ली नॉलेजेबल वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। तो वीडियो जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।